नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, मैं हूँ आपके साथ जोतिश गुरू शिरोमनी सचिन मित्रो, देव दीपावली की आपको धेरो शुब कामना देव दीपावली क्यों मनाई जाती है, क्या इसका शुब महुर्त है और कौन सा दिव दीपावली के दिन आप भगवान शिव को प्रसंद कर सकते हैं, आईये जानने का प्रयास करते हैं तो मित्रो, सबसे पहले जानते हैं कि देव दीपावली की महिमा क्या है देखे, कार्तिक मास के शुकल पक्ष की पुरुनिमा तिथी को भगवान शिव ने तिरप्रासुर नाम के राक्षस का वद किया था सभी देवी देवताव ने मिलकर दीप जलाकर भगवान शिव का अभार जाताया था मित्रो इसलिए काशी में हर साल प्रतिवर्ष कार्तिक पुरुनिमा पर देव दीपावली धुमधाम से मनाई जाती है इस बार कार्तिक पुरुनिमा 26 नवंबर 2023 को दोपहर 3 बचकर 53 मिनट पर शुरू होगी पांच बजकर आठ मिनट से साथ बजकर 45 मिनट तक रहने वाला है इस विशिस्ट और शुब मुहुर्थ में कम से कम 27,54 या 108 सरसों के तेल के दीपक किसी पवित्र नदी के किनारे आप अवश्य जलाए मित्रो कार्तिक शुकल पक्ष की पुर्णिमा पर गंगा सनान के बाद दीपदान करने से संपून वर शुबता मिलती है बिगडे हुए काम बनने लगते हैं और आपकी सेहत अच्छी हो जाती है मित्रो इस देवदी पावली पर कौन-कौन से शुबयोग बन रहे हैं वो भी आपको बताते हैं इस कार्तिक पुर्णिमा देवदी पावली पर सुबह 6.52 से रवी योग शुरू होगा दोपहर 2.05 मिनट तक रहने वाला है इस देवदी पावली पर रवी योग के साथ ही परिग और शिव योग भी बन रहे हैं जो अपने आप में अध्भुत और महत्वपूर्ण है इस विशेश योग में भगवान शिव की पूजा करने से अपने कुल देवी देवताओं को मनाने से उनकी आराधना करने से आपके मन की इच्छा पूर्ण होगी और उत्तम सेहत का महावरदान भगवान शिव आपको अवश्य देंगे दूद, दही, घी, शहद और शक्कर आप किसी कांच के या किसी हो सके तो चांदी के लोटे में आप बनाईए यह एक धारा के साथ शिवलिंग पर प्रदोश काल में अरपित कर दीजिए ऐसा करने से आपको भगवान शिव की कृपा मिलेगी रोग, दोश, शो, कलह, कलेश, पाप, संताव कहीं न कहीं खत्म हो जाएंगे तो मित्रो इस देव दीपावली पर आपके छोटा सा उपाय अवश्य करिएगा ताकि संपूर्ण वर्ष आप सिहत मन्द रहें, घर में धन की बरकत हो और आपके बिगड़ी हुए कारे बन जाएंगे तो मित्रो एक बार फिर से देव दीपावली की आपको धेरो शुपकामना जुड़े रहे हमारे इसी मंच के साथ, दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार